क्या हुआ था घटना में? कल आप लोग वहाँ होंगे, एकदम से अचानक से क्या पता लगा?
चिल्लाने की आवाज़ें आ रही थी, हम लोग बाहर गए तो देखा वो काफ़ी मतलब काफ़ी काट चुका था, काफ़ी घायल कर चुका था उनको। दरवाज़ा अंदर से बंद था, इनका बेटा गया हुआ था जिम जिम ट्रेनर है, तो उसको फ़ोन लगाने की कोशिश कर रहे थे जो इनके यहाँ टेनेंट्स रहते हैं, बट वो फ़ोन नहीं उठा रहा था, जो भी रीज़न था, वो बिज़ी होगा, जो भी उसको नहीं पता होगा। और अंदर जाने का एक रास्ता था, बट कोई उस टाइम पे इतना नहीं रिस्क उठा पाता अंदर जाने का। तो कई देर तक वो मसला चलता रहा, वो अपना काम करता रहा, घायल करता रहा। हम जितना बाहर से पत्थर मार मार के उनको बचा सकते थे, बट वो हटा नहीं वहाँ से, क्योंकि वो उसके सामने था उसका शिकार जो था, तो मार दिया उसको।
आपको क्या लग रहा है, ऐसा कुत्ता था, खून लगा उसके, आदमखोर टाइप हो गया अब?
आदमखोरी है वो, आप उसको और क्या बोलेंगे, आदमखोर था। आप सोचिए, एक पड़ी हुई है एक, एक औरत, और वो पहली बार नहीं है, ये पहली भी कर चुका था वो, एक बार, एक दो बार कर चुका था, उसके बाद भी कोई मतलब लिया नहीं गया एक्शन।
हम्म, अटैक कर चुका है। अच्छा।
मतलब मैं एज अ रेसिडेंट बस यही है कि वो कुत्ते को यहाँ से हटना चाहिए और नगर निगम को इस चीज़ पे, और मुझे नहीं पता उसके पास लाइसेंस है इस कुत्ते का या नहीं,
हाँ जी। तो क्या वो गली में बाहर कभी टहलाने निकलता था इस तरीके से कभी?
कभी नहीं। एक दो बार गलती से बाहर निकलता था तो निकलता था, वो भी हम सब डर के बाहर अंदर बैठ जाते थे, क्योंकि वो भाई pitbull तो पहली बात तो कितने देशों में बैन है, तो उसको आप ऐसे पेट नहीं कर सकते, और आपने किया है तो आप उसको प्रॉपर ट्रेनिंग दीजिए, जो कि साफ साफ दिखी कि उसको ट्रेनिंग नहीं मिली है।
हम्म, हम्म। ये कितने घंटे तक ये सीन चलता रहा जब वो काट रहा था?
तकरीबन डेढ़ घंटा।
डेढ़ घंटे तक। आप लोगों ने पत्थर वत्थर मारने की कोशिश की?
कितनी कोशिश की, दरवाज़ा अंदर से बंद था, कर ही नहीं पाए कुछ।
आसपास के लोग कोई आए थे?
सब थे, मतलब मैं थे, मेरे फादर थे, इधर से ये लोग दो मिनट तीन मिनट के लिए आए, ये लोग आए, सब मतलब आए थे जितना जो, हाँ, जितना उसको चिल्ला चिल्ला के भगाने की कोशिश कर पाए कि।
चिल्ला रही थी वो,
फिर ऊपर से अमित जो लड़का है उनका, उनका एक दोस्त आया, वो गया ऊपर डंडे वंडे से जो भी ऊपर से जितना उसको वो उड़ा पाया वो छोड़ा।
कर पाया।
फिर जितना मुझे नहीं पता, क्योंकि वो काफ़ी, काफी एक पॉइंट पे तो वो घसीट के लेके चला गया था कुत्ता उनको।
अच्छा, कहीं अंदर तो क्या खा डाला था कुछ?
हाँ हाँ हाँ, देखा ही होगा आपने, पढ़ा ही होगा, फाड़ दिया था पेट, पेट बारह घाव हुए थे, जितना मैंने भी नहीं पढ़ा है पेपर में।
आप लोगों को अब डर लग रहा है उससे इस समय?
डर तो पहले भी था, बट अब ज़्यादा लग रहा है।
अब ज्यादा लग रहा है।
मतलब ये उसको अमित को भी समझना चाहिए कि नहीं होना चाहिए वो कुत्ता इस मोहल्ले में।
आप लोगों ने कभी इससे पहले मना किया था कि कुत्ता होना चाहिए नहीं होना चाहिए? कभी कभी ऑब्जेक्शन किया था इससे?
नहीं कभी, क्योंकि वो बाहर ही नहीं निकलता था सर, वो कभी बाहर ही नहीं निकला है। अब लेकिन अगर ये चीज़ हुई है तो फिर तो नहीं होना चाहिए ना वो कुत्ता यहाँ पर।
तो ये पड़ोस में रहने वाले हैं, साफ तौर से माना है कि जिस तरीके से pitbull ने अटैक किया, बारह घाव किए और पूरे मोहल्ले में लोग पत्थर मार के उसे छुड़ाते रहे, बचाते रहे, लेकिन कुत्ते ने एक ना सुनी। तकरीबन एक घंटे तक वह उस महिला को खाता रहा, फाड़ता रहा, लेकिन कोई भी उसको बचाने पे नहीं पहुंच पाया। तकरीबन एक घंटे बाद जब उसका बेटा वहां पहुंचता है, तब माँ को अस्पताल ले जाया जाता है, जहाँ पर उसकी मौत हो जाती।